अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूवर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। डियर व्यूवर्स, आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट के बारे में मैं बात करूंगा और आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो आप कंप्लीट देखिएगा, तब जाकर आप लोगों को ये टेस्ट समझ आएगा। आपने कोई भी स्टेप इस वीडियो का मिस नहीं करना, ठीक है, वरना आप लोगों को फिर इसकी समझ नहीं आएगी। तो आज का जो हमारा टेस्ट है वो है CD4 count के बारे में, ठीक है। ये एक टेस्ट है और ये टेस्ट HIV यानी एड्स के पेशेंट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो डियर व्यूवर्स, चलते हैं और स्टार्ट करते हैं CD4 count test। Dear viewers, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो वो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में बेल का जो आइकन है वो भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो की notification आपको टाइम पर मिलती रहे। डियर व्यूअर्स, सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि जो CD4 cells हैं ये क्या हैं। बेसिकली CD4 cells Glycoprotein होते हैं, यानी ये कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन से मिलकर बनते हैं। CD4 cells पाए जाते हैं immune cells के सरफेस पर। immune cells हमारे जिस्म का दिफा करते हैं तो उनके सरफेस पर ये मौजूद होते हैं। कौन से immune cells के सरफेस पर? खासकर Dendritic cells, macrophages, Monocytes और T-Helper cells के सरफेस पर मौजूद होते हैं ये CD4 cells। तो इसकी बुनियाद पर CD4 cells को कहा जाता है T-Helper cells, इन्हें टी सेल्स भी कहा जाता है, इन्हें T-lymphocytes भी कहा जाता है। डियर व्यूअर्स, अभी बात करते हैं कि CD4 cells का फंक्शन क्या है। तो बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है इसका। ये बाकी जितने भी अहम immune cells होते हैं तो उन्हें ये इकट्ठा करता है, उन्हें एक्टिवेट करता है, उन्हें स्टिमुलेट करता है ताकि इन्फेक्शंस को ये ख़त्म कर सके, वायरस और बैक्टीरिया को ख़त्म कर सके। तो ये स्टिमुलेट करता है बाकी immune cells को। कौन से immune cells को? ख़ास तौर पर B-Lymphocytes को, जिन्हें B-Cells कहा जाता है, macrophages को और CD8 T-lymphocytes को, जिन्हें CD8 cells भी कहा जाता है। तो इन्हें एक्टिवेट करके ये फिर बहुत आसानी से infection को ख़त्म करता है, वायरस और बैक्टीरिया की बहुत आसानी से ये फिर किलिंग करता है। डियर व्यूअर्स, अभी बात करते हैं कि CD4 cell count का मकसद क्या है, डायग्नोस्टिक इंपॉर्टेंस क्या है। तो मैंने आपसे पहले ही बात की कि HIV patient में, एड्स के पेशेंट में ये टेस्ट बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। वो इसलिए कि जब एक पेशेंट को HIV हो जाता है तो उसमें CD4 count test किया जाता है और देखा जाता है इस टेस्ट की बुनियाद पर कि इम्यून सिस्टम का जो हेल्थ है वो कैसा है, इम्यून सिस्टम जो है वो ठीक से काम कर रहा है या नहीं कर रहा, उसका जो काउंट है वो डिक्रीज है कि हाई है, ठीक है, क्योंकि ये बाकी इम्यून सिस्टम को भी एक साथ जो है वो एक्टिवेट करता है। तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी बेसिस पर हम इम्यून सिस्टम को चेक करते हैं कि वो कम हो गया है या वो ज़्यादा हो गया है, जिसकी मदद से HIV patients में जो उनकी ट्रीटमेंट होती है वो भी हमारे पास फिर बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है। और दूसरा ये कि HIV का जो वायरस होता है तो वो मोस्टली अटैक करता है CD4 cells को, और अगर CD4 cells काम करना छोड़ देंगे, वो मर जाएंगे, वो कम हो जाएंगे, तो फिर बाकी का जो इम्यून सिस्टम है वो ऑटोमेटिकली सप्रेस हो जाता है। तो इसलिए HIV के पेशेंट में CD4 जो सेल काउंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है और इसकी मदद से हम इम्यून सिस्टम को असेस करते हैं, उसका पता लगाते हैं। इसके अलावा डियर व्यूवर्स, जब CD4 cell count का टेस्ट हो जाए और HIV AIDS के लिए PCR का टेस्ट हो जाए, यानी वायरल लोड उसका पता चल जाए, तो फिर डॉक्टर इस नतीजे पर पहुंचता है कि अब एंटी रेट्रोवायरल ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दी जाए या ना की जाए। एंटी रेट्रोवायरल ट्रीटमेंट वो ट्रीटमेंट है जो वायरस को यानी HIV को ख़त्म करने के लिए दी जाती है। तो ये ट्रीटमेंट उस वक्त दी जाती है या स्टार्ट की जाती है जब CD4 cell count का टेस्ट का नतीजा आ जाता है और जब HIV viral load का टेस्ट का नतीजा आ जाता है, यानी PCR का जब नतीजा आ जाता है। इसके अलावा डियर व्यूअर्स, अभी बात करते हैं नॉर्मल रेंज पर के जो CD4 cells हैं तो इसका नॉर्मल रेंज बॉडी में क्या है। तो जो नॉर्मल रेंज है वो है 600 से लेकर 1200 सेल्स पर माइक्रोलीटर तक। अगर 600 से नीचे वैल्यू आएगी तो ये फिर हम कहेंगे कि इसकी वैल्यू कम हो गई है और फिर बड़ी ख़तरे की बात होगी। डियर व्यूअर्स, अभी बात करते हैं कि सैंपल कलेक्शन क्या किया जाता है। तो नॉर्मली 3 से 5 ml ब्लड लिया जाता है EDTA ट्यूब में, जिसे लेवेंडर टॉप भी कहा जाता है, पर्पल टॉप भी कहा जाता है, ठीक है, और ये होल ब्लड होता है। तो EDTA ब्लड का ये कमाल है कि ये रूम टेम्परेचर पर इस टेस्ट के लिए 48 घंटे तक स्टेबल होता है, यानी अगर 48 आवर्स रूम टेम्परेचर पर ये सैंपल पड़ा भी रहे तो टेस्ट पर कोई असर नहीं होता। डियर व्यूअर्स, अभी बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप आ गया है और वो आ गया है रिजल्ट का, कि टेस्ट हो गया, रिजल्ट आ गया, तो रिजल्ट से हमें क्या पता चलेगा। तो लो रिजल्ट पर हम बात करेंगे कि लो रिजल्ट में आपको कैसे पता चलेगा कि पेशेंट किस कंडीशन में है, ठीक है। तो अगर कहीं पर पेशेंट का सेल काउंट जो है CD4 का वो 200 से लेकर 350 सेल्स पर माइक्रोलीटर तक हो, यानी ये डिक्रीज हो गया है, 600 से 1200 तक नॉर्मल है, ये 200 से लेकर 300 तक है, 350 तक है, तो इसका अभी क्या मतलब होगा? इसका मतलब होगा कि जो रिस्क है पेशेंट की बॉडी में वो बढ़ गया है अपॉर्चुनिस्टिक infection के लिए। अपॉर्चुनिस्टिक infection वो हैं कि वो कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो मौका परस्त होते हैं, इस इंतज़ार में होते हैं कि कब इस इंसान की बॉडी में इम्यून सिस्टम कमज़ोर पड़ेगा और वो infection काज करेंगे। तो HIV के पेशेंट में जो कैंडिडियासिस ओरल थ्रश जो मुंह में बनता है वो बड़ा कॉमन होता है, तो वो भी एक अपॉर्चुनिस्टिक infection है। तो इस तरह के अपॉर्चुनिस्टिक infection बढ़ जाते हैं जब काउंट 200 से 350 सेल्स पर माइक्रोलीटर तक आ जाती है।
इसके अलावा 200 से 350 तक जब सेल्स काउंट आती है तो डॉक्टर को इससे ये पता चल जाता है कि अभी एंटी रेट्रोवायरल ट्रीटमेंट जो है वो स्टार्ट कर देनी चाहिए, वरना वक्त के साथ साथ ये काउंट और भी कम आती जाएगी और जो इम्यून सिस्टम है वो बिल्कुल सप्रेस हो जाएगा और पेशेंट के लिए जो ज़िंदा रहना है वो बहुत मुश्किल हो जाएगा। दूसरा, इस लो काउंट से हमें ये भी पता चलेगा कि इस पेशेंट के जिस्म में जो इम्यून सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका है। डियर व्यूअर्स, अगर कहीं वैल्यू जो है टेस्ट के बाद वो आ जाए 200 सेल्स पर माइक्रोलीटर, जो CD4 cells हैं उसका जो काउंट है वो अगर 200 आ जाए, ठीक है, तो इसका ये मतलब होगा कि इस बंदे को HIV का इन्फेक्शन हो चुका है या हुआ है, ठीक है, या फिर जो HIV की बीमारी है, ठीक है, तो वो बढ़ रही है, वो इंक्रीज हो रही है, वो प्रोग्रेस कर रही है। इसके अलावा इस काउंट पर डॉक्टर को जो ट्रीटमेंट है वो भी स्टार्ट कर देनी चाहिए। कौन सी ट्रीटमेंट? एंटी रेट्रोवायरल ट्रीटमेंट जो कि की जाती है HIV के वायरस को ख़त्म करने के लिए। दूसरा, इस काउंट पर भी हमें ये पता चल जाएगा कि अभी जो पेशेंट है तो अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शंस होने का उसमें ख़तरा बढ़ गया है, यानी उसको अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा होंगे। Thank you so much dear viewers for watching MLT Hub with Kamran. उम्मीद है आप इस लेक्चर से बहुत कुछ सीखेंगे। अगर लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।